Hello everyone, welcome to my channel Learn with Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देखिए, एक महिलाओं को प्राइवेट पार्ट में खुजली और जलन महसूस होती है और खुजली करने के बाद वहाँ पे इस तरीके से रेड रेड रैशेस हो जाते हैं, तो उसके कारण आपको रेडनेस जैसा फील होता है या फिर वहाँ से डिस्चार्ज होना, तो इस तरीके से डिस्चार्ज हो सकता है। तो डिस्चार्ज क्लियर और क्रीमी वाइट कलर का हो सकता है। या फिर अगर किसी महिलाओं को बैक्टीरियल और यीस्ट इन्फेक्शन है तो उसे हम कैसे फाइंड करेंगे, तो यहाँ से हम समझे अगर ये जो है वो हेल्दी म्यूकोजा है। यहाँ से हम समझे अगर किसी को बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर यीस्ट इन्फेक्शन है, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में यहाँ पे आप देखिए इस तरीके से क्रीमी कलर का डिस्चार्ज हो सकता है। यहाँ की ये जो वॉल है वो इस तरीके से हो सकती है और आपको बैक्टीरिया इस तरीके से फाउंड हो सकते हैं। अगर किसी को यीस्ट इन्फेक्शन है तो उसे वाइट कलर का डिस्चार्ज होगा और यहाँ पे आप देखिए इस तरीके से फंगस का ग्रोथ दिखेगा। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट इन्फेक्शंस होते हैं। तो इसे ठीक करने के लिए आज हम एक अच्छी टेबलेट के बारे में सीखेंगे जिसका नाम है ओनाबेट। तो ओनाबेट के बारे में आज हम ये जो सारे लिस्ट ऑफ कंटेंट देख रहे हैं, ये कंटेंट आज हम सीखने वाले हैं, तो आप लास्ट तक बने रहिए। अगर आपको भी ल्यूकोरिया है या फिर इसी तरह से कोई इन्फेक्शंस है तो ये मेडिसिन आपको ठीक करेगी। तो अब हम बेसिक से बात करें तो बेसिक ऑफ मेडिसिन क्या है, यानी कि ओनाबेट जो टेबलेट है वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है। तो ये एक ऐसे क्लास की मेडिसिन है जिसका नाम है एंटीफंगल, ब्रांड नेम उसका ओनाबेट है, तो आप वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। सॉल्ट कंटेंट सेटाकोनाजोल नाइट्रेट और इसमें जो कंटेंट अवेलेबल है वो है 500 mg। तो 500 mg की आपको एक टेबलेट रहती है। तो यहाँ पे गौर से देखिए, ये सिंगल डे थेरापी है, यानी कि आपको एक ही टेबलेट लेनी है और पैकेजिंग में सिर्फ एक ही टेबलेट आएगी। अब कंपनी के बारे में जाने तो इसे ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। तो ग्लेनमार्क के बारे में थोड़ा और जाने तो ये इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिसका हेड ऑफिस है मुंबई में। अब यूजर्स के बारे में सीखें कि अदर ऐसे कौन से यूजर्स है जिसमें महिलाओं को ओनाबेट प्रिस्क्राइब की जाती है। तो वहां पे उनको रेडनेस हो गई है, खुजली करने के कारण उनको वहां पे रेडनेस हो जाती है या फिर वहां पे रैशेस हो जाते हैं और ल्यूकोरिया है या फिर वाइट डिस्चार्ज हो रहा है तो अदर ऐसी कौन सी इन्फेक्शंस हैं जिसमें ये टेबलेट सजेस्ट की जा सकती है, जैसे कि yeast infection, vaginal infection, vaginal redness, itching आना, डिस्चार्ज होना, ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम होना और वहां से बैड स्मेल आ रही है। तो ये जो सारी कंडीशंस है उस कंडीशन में फीमेल्स को ओनाबेट वी वन सजेस्ट की जाती है। Now video के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है बीमारियां और उनका उपचार। तो यहाँ पे आप सीख सकते हैं कि डिजीज एंड ट्रीटमेंट के बारे में। अगर आपको भी हमारे साथ ऐसे ही सीखना अच्छा लगता है और आपको उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो आप हमारी ये जो बुक है वो ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको हमें इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करना होगा, जिससे कि आपको इसकी जो प्राइस है वो रुपीज सेवन फोर्टी नाइन में रहेगी। तो अभी जल्द ही से करें ऑर्डर हमारी बुक और इसका डिटेल रिव्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरीके से कलर प्रिंटेड बुक आती है। अब लेबल स्टडी के बारे में सीखें तो लेबल स्टडी में आप यहाँ पे देखिए कि सर्टाकोनाजोल नाइट्रेट और ओनाबेट वी वन ये जो मेडिसिन है तो ओनाबेट वजाइनल टेबलेट है जिसे वी वन से इंडिकेट किया गया है, तो V four vaginal, one four single therapy. तो ये इसका ब्रांड नेम है। सर्टाकोनाजोल नाइट्रेट वो उसका सॉल्ट कंपोजिशन रहता है एंड एक स्ट्रिप में सिर्फ एक ही टेबलेट आती है बिकॉज ये जो है वो सिंगल थेरापी की है। तो बच्चों से आपको ये मेडिसिन दूर रखनी है। अब वर्किंग के बारे में सीखें कि ये मेडिसिन हमारी बॉडी में जाके वर्क कैसे करेगी। तो ये मेडिसिन एंजाइम लेनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेज, यहाँ पे आप देखिए ये एंजाइम यहाँ पे है और लेनोस्टेरॉल यहाँ पे है, अर्गोस्टेरॉल यहाँ पे है। तो इसे आपको ध्यान में रखना है। इसको ब्लॉक करके अपना काम करती है जो फंगल सेल मेम्ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए जरूरी है। यानी कि लेनोस्टेरॉल में से अर्गोस्टेरॉल बनेगा और अर्गोस्टेरॉल में से आप यहाँ पे देखिए फंगल सेल मेम्ब्रेन बन रहा है। तो इसे बनाने के लिए ये एंजाइम जरूरी होता है। तो अभी हमारी ये मेडिसिन क्या करेगी, अगर ये एंजाइम ब्लॉक हो जाता है तो अर्गोस्टेरॉल नहीं बनता, यानी कि लेनोस्टेरॉल के बाद अर्गोस्टेरॉल बनेगा तो अर्गोस्टेरॉल कौन बनाएगा, ये वाला एंजाइम। तो ये वाला एंजाइम ही ब्लॉक हो जाएगा। अगर ये एंजाइम ही नहीं बनेगा तो अर्गोस्टेरॉल नहीं बनेगा, देन अर्गोस्टेरॉल नहीं बनेगा तो फंगल का ग्रोथ नहीं होगा। तो ऐसा होने पर फंगस की ग्रोथ कम हो जाएगी और उसकी डेथ हो जाएगी, जिससे फंगल इन्फेक्शन आपका धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। अब डोज के बारे में सीखें कि इसका जो डोज है वो सिंगल थेरापी का है, एक ही टेबलेट आती है, तो वीक में आपको सिर्फ एक ही बार ये मेडिसिन लेनी है। हायर डोज आपको नहीं लेना है और पेशेंट को भी एक से ज्यादा डोज प्रिस्क्राइब नहीं करना है, depend on patient severe conditions. Price के बारे में देखें कि इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है 2024 की, वो आपको वन टेबलेट की रुपीज वन हंड्रेड नाइन्टी सेवन।
1.5 रहती है। साइड इफेक्ट्स क्या क्या है इसकी, तो चलिए देखते हैं। अगर कोई पेशेंट की मेडिसिन ले रहा है तो उसे वहाँ पे बर्निंग हो सकती है। साइट ऑफ एप्लीकेशंस पे आपको रिएक्शंस हो सकते हैं, जैसे कि इचिंग आ सकती है आपको, बर्निंग सेंसेशन होना, इरिटेशन, इचिंग रहना, रेडनेस होना और स्किन पे इरिटेशन रहना। तो आपको ये मेडिसिन प्राइवेट पार्ट के अंदर इंसर्ट करनी है। इसके अलावा आपको बॉडी पे इस तरीके से रिएक्शंस दिख सकते हैं। अगेन मैं आपको वीडियो के बीच में बताना चाहती हूँ, हमारी एक बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आपको भी हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है तो ये जो बुक है वो आप ऑर्डर करवा सकते हैं यहाँ से कांटेक्ट करके। अब वार्निंग के बारे में सीखें कि कैसे लोगों को ये मेडिसिन अवॉइड करनी है। अगर किसी को मेडिसिन से ओनाबेट वी वन से या फिर सर्टाकोनाजोल नाइट्रेट जो उसका कंपोजिशन है उससे एलर्जिक रिएक्शंस है, ब्रेस्ट फीडिंग महिलाएं हैं, प्रेगनेंसी के फेजेस चल रहे हैं या फिर मेंस्ट्रुएशन है, तो ऐसे कंडीशंस में अवॉइड करनी है। अगर मेंस्ट्रुएशन में कोई टेम्पोन्स यूज करता है, वजाइनल डच, स्पर्मिसाइड और ऐसे वजाइनल प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हैं तो उसके साथ ओनाबेट जो है वो आपको यूज नहीं करनी है। प्रेगनेंसी कैटेगरी के बारे में सीखें तो क्या प्रेग्नेंट महिलाएं ले सकती हैं? तो प्रीवियस हमने सीखा कि प्रेगनेंसी में आपको अवॉइड करना है। तो ये मेडिसिन प्रेगनेंसी में अनसेफ मानी जाती है, तो आपको प्रेगनेंसी में नहीं लेनी है। इसकी अल्टरनेटिव्स अवेलेबल है मार्केट में, या फिर आप क्लोट्रिमाजोल या फिर वजाइनल वीजेल अप्लाई कर सकते हैं during pregnancy. Drug drug interactions के बारे में सीखें तो क्या ये मेडिसिन की ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस अवेलेबल है? तो नो, नहीं, इस मेडिसिन की कोई ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस नहीं रहती है। तो आप कंप्लीटली सेफली ये मेडिसिन अदर ड्रग के साथ यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज एंड मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी टर्न करें। Thank you for watching my video.